हेलो, इस वीडियो में आज हम सीखेंगे कि paragraph break HTML में क्या होती है, इसके बारे में इस वीडियो में जानेंगे। तो सबसे पहले यहाँ पे हम paragraph break इसकी डेफिनेशन जानते हैं। तो ये इसकी यहाँ पे डेफिनेशन है, HTML में paragraph का प्रयोग करने के लिए paragraph tag पी का उपयोग किया जाता है। ये जो टैग है पी, इसको paragraph break देने के लिए यूज़ किया जाता है। paragraph सामान्यतया किसी टेक्स्ट को एक ब्लॉक के रूप में प्रदर्शित करता है। इस टैग का प्रयोग करने पर ब्राउज़र paragraph से पहले और बाद में एक खाली लाइन जोड़ देता है। Create a web page to display text with paragraph break. इसको हम नोटपैड में करेंगे। ये हमने नोटपैड को ओपन किया हुआ है और यहाँ पे हमने paragraph tag का यूज़ किया हुआ है। यहाँ पे देखो सबसे ऊपर यहाँ पे लिखा हुआ है हमने HTML, इसके बाद हेड, इसके बाद टाइटल, और टाइटल में हमने लिखा हुआ है टेक्स्ट विद paragraph break. हम यहाँ पे paragraph break देंगे। इसके बाद टाइटल को बंद किया हुआ है, हेड को बंद किया हुआ है, इसके बाद यहाँ पे बॉडी टैग लिखा हुआ है, इसके बाद यहाँ पे हेडिंग एच वन का यूज़ किया हुआ है हमने। इसके बाद यहाँ पे ये एक paragraph लिखा हुआ है। ये देखो ये सारा जो है यहाँ पे ये एक paragraph है। इसके बाद यहाँ पे एच वन को बंद किया हुआ है, हेडिंग को बंद किया हुआ है और यहाँ पे बॉडी को बंद किया, इसके बाद यहाँ पे HTML को बंद किया। अब हम क्या करना चाहते हैं, यहाँ पे ये जो एक paragraph है इसके यहाँ पे दो paragraph बनाना चाहते हैं। तो दूसरा paragraph हमने कहाँ से स्टार्ट करना है, वहाँ पे हम p tag लगाएंगे। तो ये देखो यहाँ पे हैदराबाद, इसके बाद यहाँ पे, पे हमने p tag यूज़ किया हुआ है। इसका मतलब ये है कि पी के बाद ये जो लिखा हुआ है the version of the company, ये जो paragraph है ये अगला paragraph आएगा। एक लाइन यहाँ पे छोड़ेगा, इसके बाद ये अगला paragraph बन के आएगा। इसके बाद क्या करेंगे, हम यहाँ पे फाइल पे जाएंगे और इसको सेव करेंगे। यहाँ पे सेव एज पे क्लिक किया। सेव एज पे क्लिक करने के बाद कहाँ पे सेव करेंगे, डेस्कटॉप पे सेव करेंगे। यहाँ पे फाइल नेम देंगे, तो यहाँ पे हमने फाइल नेम दिया ई आर, ये फाइल नेम दिया। इसके बाद डॉट एक्सटेंशन लगाएंगे HTML. इसके बाद यहाँ पे सेव पे क्लिक करेंगे। ये सेव पे क्लिक किया। सेव पे क्लिक करने के बाद ये देखो यहाँ पे ये डिफ़ॉल्ट ब्राउज़र में ई आर नाम की फाइल आ गई है। इसको यहाँ पे ओपन करेंगे। तो ओपन करने के बाद ये देखो यहाँ पे एक हमने paragraph लिखा था। इसके बाद यहाँ पे p tag का यूज़ किया हुआ है। ये देखो यहाँ पे p tag का यूज़ किया हुआ है। तो हैदराबाद के बाद यहाँ पे p tag का यूज़ किया हुआ है। ये जो अगला यहाँ पे आएगा the version of the company, तो ये जो है ये दूसरा paragraph आएगा। ये देखो यहाँ पे ये the version of the company, ये दूसरा paragraph यहाँ पे बन के आ गया है। और ये जो है बीच में एक लाइन यहाँ पे छोड़ी हुई है। अगर हम ये चाहते हैं कि एक paragraph दिया हुआ है उसके दो तीन paragraph बनाना चाहते हैं, तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे p tag का यूज़ करेंगे। तो इस वीडियो में हमने paragraph tag के बारे में जाना। अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ सब्सक्राइब माय चैनल।